हेलो क्लास एट चिल्ड्रन, बच्चों इस वीडियो में हम आपका जो चैप्टर नंबर एट है जिसका नाम है Confronting marginalisation, मतलब कि Marginalisation का सामना करना, ठीक है, इसके क्वेश्चन आंसर्स डिस्कस करेंगे। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, list two fundamental rights in the constitution that Dalits can draw upon to insist that they can be treated with dignity and as equals. भाई फंडामेंटल राइट्स जो है ना, उनकी जो लिस्ट है उसमें से कौन से ऐसे दो फंडामेंटल राइट हैं जिनके बेसिस पे दलित ये कह सकते हैं, डिमांड कर सकते हैं कि भाई उनके साथ भी ट्रीटमेंट डिग्निटी से हो, उनको भी सबके बराबर माना जाए, ठीक है। मतलब कि दो ऐसे फंडामेंटल राइट हमें बताने हैं जिसमें दलित ये डिमांड कर सकते हैं जिनके अनुसार कि उनके साथ भी सम्मानजनक व्यवहार हो और उनको भी इक्वल माना जाए। तो डिग्निटी और इक्वालिटी मेंटेन करने वाले दो फंडामेंटल राइट्स हमें बताने हैं, ठीक है। Reread the fundamental rights listed on page 14। आपकी बुक में जब आप पीछे जाएंगे तो पेज नंबर 14 पे फंडामेंटल राइट्स की एक लिस्ट है, उसको पढ़ो और बताओ दो ऐसे फंडामेंटल राइट्स कौन से हैं। चलिए देखते हैं। फर्स्ट है राइट टू इक्वालिटी। अब राइट टू इक्वालिटी में क्या प्रोविजन है? हम्म, तो इसमें है according to the right all persons are equal before law and can not be discriminated on the basis of caste, religion, sex. Every person has access to all public places और state can not discriminate against anyone in matters of employment. देखो राइट टू इक्वालिटी ये कहता है कि अकॉर्डिंग टू this right, इस राइट के अनुसार सभी लोग कानून के सामने बराबर होंगे, कोई छोटा नहीं, कोई बड़ा नहीं, किसी की वैल्यू कम नहीं, किसी की वैल्यू ज्यादा नहीं। राइट टू इक्वालिटी के अनुसार सब लोग कानून के सामने बराबर, किसी के साथ भी किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं हो सकता, ठीक है, किसी भी आधार पर भेदभाव नहीं हो सकता, जैसे कि जाति के आधार पर, धर्म के आधार पर, सेक्स यानी कि, अ, मेल और फीमेल के आधार पर। तो किसी भी आधार पर किसी भी व्यक्ति के साथ डिस्क्रिमिनेशन यानी कि भेदभाव नहीं हो सकता, ठीक है। Every person has access to all public places, हर आदमी ह-, हर एक पब्लिक प्लेस पे जा सकता है, किसी को कहीं पे जाने की मनाही नहीं है। हम्म? सब लोग मंदिर भी जा सकते हैं, सब लोग, अ, जो वाटर वेल हैं वहाँ भी जा सकते हैं, पानी भर सकते हैं, हर पब्लिक प्लेस पे हर व्यक्ति जा सकता है, किसी की कोई मनाही नहीं है। और स्टेट यानी कि हमारा जो देश है ये किसी को भी किसी के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगा, किसी के साथ भी भेदभाव नहीं करेगा किसी भी मैटर पे, चाहे एम्प्लॉयमेंट ही क्यों ना हो। एम्प्लॉयमेंट मतलब किसी को रोजगार देना, जॉब देना। तो मतलब कि सब लोग बराबर समझे जाएंगे, ठीक है, कानून के सामने भी, पब्लिक प्लेसेस में भी और एम्प्लॉयमेंट यानी कि जॉब्स के मामले में भी। तो ये कहता है राइट टू इक्वालिटी, ठीक है। तो ये राइट टू इक्वालिटी के तहत वे ये डिमांड कर सकते हैं कि भाई उनके साथ भी बराबरी का व्यवहार हो। हम्म, एक पॉइंट हो गया। दूसरा जो राइट है वो है राइट टू फ्रीडम। तो right to freedom, this includes that right to freedom of speech and expression. अब राइट टू फ्रीडम में बहुत सारी चीज़ें हैं। ये कहता है कि राइट टू फ्रीडम में किस चीज़ की फ्रीडम है, किस चीज़ की आज़ादी है हमें। स्पीच एंड एक्सप्रेशन, हमारे मन में जो भावनाएं हैं, हमें कुछ गलत लग रहा है, हम उसको बोल सकते हैं, उसको एक्सप्रेस कर सकते हैं। Right to form associations, associations बना सकते हैं हम, पार्टीज बना सकते हैं, ग्रुप्स बना सकते हैं, ठीक। Right to move freely and reside in any part of the country, हम देश में जहाँ चाहें वहाँ घूम सकते हैं फ्रीली, बिना किसी पाबंदी के। हम देश में जहाँ चाहें वहाँ घर बना के रह सकते हैं, बस सकते हैं, ठीक है। And right to practice any profession, हमारी मर्जी का हम कोई भी प्रोफेशन, कोई भी काम, ऑक्यूपेशन, कोई भी बिजनेस हम कर सकते हैं। तो ये राइट टू फ्रीडम कहता है। राइट टू फ्रीडम में कई तरह की फ्रीडम्स हैं, ठीक। तो राइट टू इक्वालिटी और राइट टू फ्रीडम के तहत दलित जो हैं वो क्या बात रख सकते हैं, they Dalits can draw upon to insist that they be treated with dignity and equals. तो वे दबाव डाल सकते हैं कि भाई उनके साथ भी डिग्निटी, उनको भी डिग्निटी मिले और उनके साथ भी इक्वालिटी, बराबरी का व्यवहार हो। Right to equality, right to freedom, right. आगे बढ़ते हैं, अगला question, read the story of Ratnam as well as the provisions of 1989 Scheduled Caste and Scheduled Tribes Prevention of Atrocities Act. देखो भाई, आपके इस चैप्टर में एक रत्नम, एक लड़के की स्टोरी थी, ठीक है, उसको एक बार दोबारा से पढ़िए और वो नियम, वो कानून पढ़िए जो कौन से एक्ट में है, S C S T prevention of atrocities act में है, उसके सारे नियम पढ़िए। नाउ लिस्ट वन रीजन, अब एक कारण बताओ, why you think he use this law to file a complaint. Ratnam ने अपनी शिकायत दर्ज कराने के लिए इस कानून का ही सहारा क्यों लिया, ठीक है। तो हमें ये बताना है, हमें बताना ये है इसके आंसर में कि रत्नम ने S C S T prevention of atrocities act का सहारा क्यों लिया न्याय लेने के लिए, इस एक्ट का ही सहारा क्यों लिया, ठीक है। चलिए देखते हैं।
फर्स्ट पॉइंट है, Ratnam belong to a Dalit community. हमने पढ़ा था, हमें पता है, है ना, वो दलित कम्युनिटी से बिलोंग करता था। And he knew the provisions of 1989 scheduled caste and scheduled tribes prevention of atrocities act. उसको S C S T prevention of atrocities act के कानूनों का पता था, उसे अवेयरनेस थी, ठीक है, अवेयर था वो इस बारे में। So he could get justice according to this act, ठीक है, उसे पता था ये कानून है, इसमें ये ये सारे प्रोविजन हैं और मेरे साथ जो है जाति के नाम पे भेदभाव हुआ है, तो मैं इस S C S T prevention of atrocities act के तहत जस्टिस ले सकता हूँ। He could get justice according to this act. That is why he use this law to file a complaint. तो इसीलिए उसने इस कानून का सहारा लिया कंप्लेंट फाइल करने के लिए। आ गई बात समझ में? भाई वो एक दलित था, उसको S C S T prevention of atrocities act के बारे में पता था, उसको पता था इस कानून से उसे न्याय मिल जाएगा, तो इसने, उसने इसी कानून के तहत जो है कंप्लेंट फाइल की। सेकंड पॉइंट देखो, he also use the above law to protest against the domination and violence of powerful caste in his village. भाई एक कारण हम और बता देते हैं, वो क्या है कि उसने इस एक्ट का सहारा लिया जो पावरफुल, जो अपर कास्ट थी ना, उनके दबदबे को खत्म करने के लिए उसके गांव में। Though he was ostracized from his community and the local media supported Ratnam and the ritual was called off. भाई हुआ क्या, रत्नम को उसकी खुद की कम्युनिटी से बाहर निकाल दिया गया। ओस्ट्रेसाइज्ड मतलब समाज से बहिष्कृत करना, बाहर निकाल देना। हम्म? तो उसे गांव से, उसकी कम्युनिटी से बाहर निकाल दिया गया, लेकिन लोकल मीडिया जो था उसने रत्नम को सपोर्ट किया। क्यों? क्योंकि वो सही बात पे टिका हुआ था, वो अपनी सही बात पे आवाज़ उठा रहा था, उसको भी बराबरी चाहिए थी और वो एक गलत प्रथा के विरुद्ध आवाज़ उठा रहा था। Though the ritual was called off, और जो रिचुअल था उसके बाद, जो ये प्रथा थी उसके बाद इस प्रथा को बंद कर दिया गया। ठीक है, तो ये हुआ। अगला क्वेश्चन है, why do Adivasi activist including C K Janu believed that Adivasis can also use this 1989 act to fight against dispossession. यहाँ पे एक एक्टिविस्ट आया था इस चैप्टर में, एक एक्टिविस्ट थी जिनका नाम था सी के जानू। तो जो एक्टिविस्ट थी सी के जानू, उनका जिक्र किया गया है कि भाई activist like C K Janu, C K Janu जैसे जो एक्टिविस्ट हैं वो ऐसा क्यों बिलीव करते हैं, उनका इस चीज़ में विश्वास क्यों है कि भाई 1989 का जो एक्ट है उसका इस्तेमाल किया जा सकता है हम्म, किसके विरुद्ध? कि भाई जो आदिवासी लोग हैं जिनको उनकी ज़मीनों से बाहर निकाल दिया गया है, डिस्पोजिशन हुआ है, ठीक है, आदिवासियों को उनके जंगलों से, उनकी ज़मीनों से बाहर निकाल दिया गया है, कंपनियों ने, सरकारों ने, लोगों ने उनकी ज़मीनें जो हड़प ली हैं, जो छीन ली हैं, तो इस चीज़ के खिलाफ भी 1989 के एक्ट को इस्तेमाल किया जा सकता है। डिस्पोजिशन के खिलाफ भी ज़मीनें जो गलत तरीके से आदिवासियों की और लोगों ने ली हैं, इससे लड़ने के लिए भी इस एक्ट का इस्तेमाल किया जा सकता है। Is there anything specific in the provisions of the act that allow her to believe this? तो इसमें कुछ ऐसे प्रोविजन हैं जो सी के जानू जैसे एक्टिविस्ट हैं उनको ये विश्वास दिलाते हैं कि इस एक्ट से उनको उनकी ज़मीनें भी वापस मिल जाएँगी। ठीक है, तो चलिए देखते हैं ऐसा कौन सा इसमें कानून है। The Adivasi activist including C K Janu believe that Adivasi can also use this 1989 Act to fight against dispossession because this act guarantees the tribals not to be disposed from the land resources forcibly. पहला प्रोविजन तो इसमें यही है कि भाई ट्राइबल लोगों को उनकी ज़मीनों से ज़बरदस्ती बाहर नहीं निकाला जा सकता, उनके लैंड रिसोर्सेस ज़बरदस्ती कोई भी नहीं ले सकता। तो ये प्रोविज़न इसमें है। S C S T prevention of atrocities act 1989 में ये बात लिखी गई है कि आदिवासियों को कोई भी उनकी ज़मीन से बाहर नहीं निकालेगा, कोई भी उनकी ज़मीन नहीं खरीद सकता और बेच सकता उनके अलावा। ठीक, पॉइंट नंबर दो देखो। According to this act the land of tribals can not be sold और brought sold और bought by non tribal people. ठीक है, तो आदिवासियों की ज़मीन कोई भी नॉन ट्राइबल पीपल जो है वो खरीद और बेच नहीं सकते, कैन not be sold और bought by the non tribal people. तो आदिवासी अपनी ज़मीन को कैसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आदिवासियों के अलावा कोई भी व्यक्ति उनकी ज़मीन को खरीद बेच नहीं सकता, ये भी बात उसमें मेंशन्ड है। ठीक है, in cases where this happen, constitution also guarantees the right of the tribal people to repossess their land. अगर कहीं पे ऐसा हुआ है, कहीं पे उनको उनकी ज़मीनों से निकाला गया है, तो कॉन्स्टिट्यूशन, हमारा संविधान और ये एक्ट ये गारंटी देता है कि भाई उनको उनकी ज़मीनें वापस मिलें। ठीक है, Tribals who are already evicted and cannot go back to their lands should get compensated. वो ट्राइबल लोग जो पहले ही अपनी ज़मीनें छोड़कर जा चुके हैं इस तरह के लोगों की वजह से, तो और वो अपनी ज़मीनों पर वापस नहीं आ सकते, तो उनको कंपनसेशन यानी कि उसके बदले में उन्हें कुछ मिलना चाहिए, सरकार को उनकी मदद करनी चाहिए। That is, the government must draw upon plans and policies for them to live and work elsewhere. तो ये सरकार की जिम्मेदारी है कि सरकार उन लोगों के लिए प्लान्स बनाए, पॉलिसी बनाए, ताकि वो जहाँ कहीं भी हैं वो वहाँ अपनी ज़िंदगी अच्छे से जी सकें। ठीक है, तो इसलिए सी के जानू जैसे जो एक्टिविस्ट हैं उनको भरोसा है कि ये एक्ट उनकी ज़मीनें उन्हें बरकरार रखने में मदद करेगा। क्या क्या प्रोविज़न है एक बार फिर से रिवाइज करते हैं। प्रोविज़न ये है कि पहला तो ये एक्ट गारंटी देता है कि उनकी ज़मीनें उनके पास रहेंगी। ठीक है, दूसरा, according to this act nobody can sold और बॉट their lands, कि उनकी ज़मीनों को उनके अलावा कोई और खरीद बेच नहीं सकता। ठीक है, थर्ड पॉइंट देखो, कॉन्स्टिट्यूशन गारंटी देता है कि अगर कहीं ऐसा हुआ है तो उनके उनकी ज़मीनें वापस मिलें। पॉइंट नंबर फोर देखो, अगर वो लोग वापस नहीं आ सकते तो सरकार की जिम्मेदारी है कि उनके लिए प्लान्स और पॉलिसीज़ बनाए। ठीक है, तो इसलिए एक्टिविस्ट को इस एक्ट पे भरोसा है। Question number four, the poems and the songs in this unit allow you to see the range of ways in which individuals and communities express their opinions. तो इस यूनिट में हमने कुछ पोएम्स वगैरह देखी थी जिसमें इंडिविजुअल्स हैं और जो कम्युनिटीज़ हैं वो अपने ओपिनियन, अपनी बात रख रहे हैं, अपना एंगर, अपना गुस्सा दिखा रहे हैं, अपना सोरो, अपना दुख दिखा रहे हैं। So in class do the following two exercises. चलिए, तो दो एक्सरसाइजेज हमें करनी है। एक्टिविटी बेस्ड कंसेप्ट है ये। क्या है? Bring to class a poem that discusses a social issue. Share this with your classmate. एक ऐसी पोएम लेकर आएँ, एक ऐसी कविता लेकर आएँ जिसमें सोशल इशू हो, ठीक है, और इसे अपने क्लासमेट्स, अपने दोस्तों के साथ, आपके साथ क्लास में जो पढ़ते हैं उनके साथ शेयर करें। ठीक है, वर्क इन स्मॉल ग्रुप्स, छोटे छोटे ग्रुप्स बनाएँ, दो दो चार चार बच्चों के, उनमें काम करें। विद टू और मोर पोएम्स, और दो तीन पोएम्स आपके पास हों। डिस्कस देयर मीनिंग्स, और उन पोएम में का मीनिंग क्या है, वो पोएम क्या बताना चाह रही है, ठीक है, वो कविता क्या बताना चाह रही है, उस पर डिस्कस करें। As well as what the poet is trying to communicate, और ये भी जानने की कोशिश करें कि जो इसमें कवि है वो क्या कहने की कोशिश कर रहा है, वो आपको क्या बताना चाह रहा है। तो ऐसी कविता लेकर आए जिसमें सोशल डिस्क्रिमिनेशन, जिसमें सामाजिक कोई मुद्दा हो, और उस पोएम में, उस कविता में क्या बात कही गई है और कवि क्या कहना चाह रहा है उसका अर्थ निकालें, ठीक है। तो एक तो ये एक्टिविटी है कि आप करके देखिए, राइट। सो ये एक्टिविटी बेस्ड कंसेप्ट है, इसमें आपको ये काम अपने फ्रेंड्स के साथ करना है, ठीक है। तो इसलिए मैंने इसका कोई फिक्स्ड आंसर नहीं लिखा है, राइट। अब बी, दूसरी एक्टिविटी आपको क्या करनी है, identify a marginalised community in your locality. आपके आस पड़ोस में, आपके गाँव में, शहर में कोई भी एक मार्जिनलाइज्ड जो कम्युनिटी है उसका पता लगाएँ, उसको आइडेंटिफाई करें, ठीक है, ढूंढें उसको। राइट अ पोएम, कोई एक पोएम लिखें, कोई एक सॉन्ग, कोई गाना लिखें, कोई पोस्टर बनाएँ to express your feelings as a member of this community. भाई एक मार्जिनलाइज कम्युनिटी, वो मार्जिनलाइज क्यों है? ऑब्वियसली समाज ने उसको बाहर निकाला हुआ है, ठीक है। तो अपना गुस्सा जाहिर करते हुए, ठीक है, अपनी फीलिंग्स, अपनी भावनाएँ जाहिर करते हुए उस कम्युनिटी का पार्ट खुद को मानकर कोई पोएम लिखें, कोई सॉन्ग गाना लिखें, कोई पोस्टर बनाएँ। तो ये आपने एक्टिविटी करनी है। तो यहाँ पे बच्चों ये एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन था, इसको आप कीजिए और बाकी क्वेश्चन हम डिस्कस कर चुके हैं। आई होप ये सारी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। Thank you.